Hello everyone, welcome to Tashuacademy. आप सभी व्यूअर का बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो शुरू करते हैं महत्वपूर्ण करंट अफेयर का, जिसका अंक 20 है। ऑलरेडी 19 अंक अपलोड किए चुके हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वो सारे वीडियो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, तो उन वीडियो को ज़रूर देखिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और कमेंट करके बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। आर्थिक मामलों की मंत्रालय समिति ने दस हज़ार यानी टेन थाउजेंड नए कृषक उत्पाद उत्पादक संगठनों के गठन और प्रोत्साहन के लिए कृषक उत्पाद संगठनों की स्थापना और संवर्धन योजना की शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ से की है? तो आर्थिक मामलों की जो मंत्रालय है वहाँ एफपीओ यानी कम से कम दस हज़ार नए एफपीओ की स्थापना करना है, उनका प्रोत्साहन करना है, उनका संवर्धन करना है। तो ऐसे कृषक उत्पाद संगठन की शुरुआत माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहाँ से किया है? तो इसकी शुरुआत की है चित्रकूट से। चित्रकूट से इसकी शुरुआत हुई है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि ये प्रधानमंत्री के द्वारा शुरू की गई योजना है चित्रकूट द्वारा। इसके लिए कुल जो कुल जो बजट दिया गया है, टोटल बजट इसका ये है, इसका है चित्रकूट, और टोटल बजट जो है वो four thousand four hundred ninety six crore रुपए है। Four hundred four thousand four thousand four hundred ninety six crore रुपए यानी चार हज़ार चार सौ छियानवे रुपये जो है दिए गए हैं। और ये टोटल फाइव ईयर के लिए दिए गए हैं। पाँच साल के लिए बजट दिया गया है कि दस हज़ार एफ पी ओ के प्रोत्साहन के लिए भी दिया गया, उनके स्थापना और संवर्धन के लिए दिया गया है। प्रारंभ में जो मैदानी क्षेत्र है हमारे, तो मैदानी क्षेत्र में जो एफ पी ओ होंगे उनकी संख्या कितनी होगी? तो मैदानी क्षेत्रों के लिए थ्री हंड्रेड होगी। और हमारा जो पूर्वोत्तर क्षेत्र है, पूर्वोत्तर और पहाड़ी क्षेत्र है, उसमें जो है पहले हंड्रेड एफ पी ओ की स्थापना की जाएगी। तो टोटल बजट दिया गया है चार हज़ार चार सौ छियानवे करोड़। और अगर हमारे मैदानी भागों की एफ पी ओ की देखते हैं तो पहले स्टार्टिंग में जो है तीन सौ और पूर्वोत्तर और पहाड़ी क्षेत्रों में हंड्रेड एफ पी ओ की स्थापना की जाएगी। और इसकी शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने चित्रकूट से की है। ई गवर्नेंस पर तेईसवीं राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? ई गवर्नेंस की जो तेईसवीं राष्ट्रीय सम्मेलन हुई है वो हुई है मुंबई में, और इसका विषय रहा है भारत 2020 डिजिटल परिवर्तन। तो इसका जो सब्जेक्ट है, थीम जो है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आपके एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जा सकता है। तो इसका जो सम्मेलन हुआ है मुंबई में हुआ है और इसकी थीम है भारत 2020 डिजिटल परिवर्तन।
पचासवें विश्व आर्थिक मंच सम्मेलन 2020 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो पचासवां जो हुआ डब्ल्यू ई एफ का है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का जो सम्मेलन हुआ है वो कहाँ पे किया गया है? वो हुआ है स्विट्जरलैंड के दावोस में। स्विट्जरलैंड के दावोस में इसका सम्मेलन हुआ है और दावोस में आयोजित किया गया है सम्मेलन आपके स्विट्जरलैंड के दावोस में किया गया है। इसका विषय रहा है एकजुट एवं धारणीय विश्व के लिए हितधारक, एकजुट एवं धारणीय विश्व के लिए हितधारक। और इसका जो सम्मेलन का आयोजन किया गया है स्विट्जरलैंड के दावोस में किया गया है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान, जिसको इसरो बोलते हैं, जिसको इसरो बोलते हैं, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने स्कूली बच्चों के लिए युवा वैज्ञानिक कार्यक्रम यूविका नामक विशेष कार्यक्रम की शुरुआत की है। यह इसका कौन सा संस्करण है? तो ये इसका दूसरा संस्करण है, इसका दूसरा संस्करण है, ये दूसरा संस्करण है, क्योंकि पहला संस्करण लॉन्च किया चुका था, इस बार का जो है दूसरा संस्करण है। इसका उद्देश्य क्या है? जितने भी हमारे यूथ हैं, युवा हैं, तो युवाओं को अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी, अंतरिक्ष विज्ञान और अंतरिक्ष अनुप्रयोगों पर मौलिक ज्ञान देना है। मैं फिर से रिपीट कर दे रहा हूं, युवाओं को अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी, अंतरिक्ष विज्ञान तथा अंतरिक्ष अनुप्रयोगों पर मौलिक ज्ञान देना है। इसमें वह छात्र जो आठवीं क्लास की परीक्षा उत्तीर्ण कर चुके हैं और नौवीं क्लास में अध्ययनरत हैं, ये उसके लिए पात्र हैं। भारतीय बैंक एसोसिएशन के नए सीईओ किसे बनाया गया है? तो भारतीय बैंक एसोसिएशन जो है उसके नए सीईओ बने हैं सुनील मेहता। सुनील मेहता आईबीए के नए सीईओ बनाए गए हैं। इससे पहले ये पीएनबी के पंजाब नेशनल बैंक के एमडी रहे हैं और इन्होंने जो है वीजी कन्नन का स्थान लिया है, वीजी कन्नन का स्थान लिया है सुनील मेहता ने। और इंडियन बैंक एसोसिएशन का हेडक्वार्टर जो है, हेडक्वार्टर मुंबई में है, मुंबई में है। और भारतीय और आईबीए क्या करती है? भारतीय बैंकों व वित्तीय संस्थाओं का समूह है आईबीए। जितने भी इंडियन बैंक हैं और फाइनेंशियल जितने भी इंस्टीट्यूशन हैं उन सबका ग्रुप समूह जो है आईबीए है। हाल ही में पीटी उमेर काया का कोझिकोड में निधन हो गया। पीटी उमेर काया, इनका निधन हो गया। वह किस संस्था के पूर्व उपाध्यक्ष रही हैं? तो ये रही हैं शतरंज की, शतरंज की पूर्व उपाध्यक्ष रही हैं PT Umer Kaya. Reset regaining India's economic legacy पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? Reset regaining India's economic legacy पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखी गई है सुब्रमण्यम स्वामी के द्वारा। सुब्रमण्यम स्वामी के द्वारा लिखी गई पुस्तक रीसेट रेगेनिंग इंडियाज इकोनॉमी। और एक इंपॉर्टेंट चीज जान लीजिए कि हाल ही में संजय कोठारी हैं, संजय कोठारी तो संजय कोठारी की नियुक्ति जो की गई है सीबीसी के रूप में की गई है। सीबीसी के रूप में किसकी नियुक्ति की गई है? संजय कोठारी की नियुक्ति की गई है, जो केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के पद पर नियुक्ति जो की गई है संजय कोठारी की नियुक्ति की गई है। तो एक चीज़ ये नोट कर लीजिए। दूसरी चीज़ जो है बिमल जुल्का, जुम, जुल्का हैं, बिमल जुल्का, बिमल जुल्का हैं, इनको बनाया गया मुख्य सूचना आयुक्त सीआईसी, मुख्य सूचना आयुक्त इनको बनाया गया है, चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर बनाया गया है बिमल जुल्का को। और सुरेश एन पटेल हैं एक लोग, सुरेश एन पटेल, सुरेश एन पटेल, इनको बनाया गया है सतर्कता आयुक्त, सतर्कता आयुक्त। और अमिता पांडे हैं, अमिता पांडोब, इनको बनाया गया है सूचना आयुक्त। तो मैं एक बार फिर से रिपीट कर दे रहा हूं, आप लोग नोट कर लें। संजय कोठारी हमारे हैं अगले केंद्रीय सतर्कता आयुक्त, बिमल जुल्का बने हैं मुख्य सूचना आयुक्त, और सुरेश एन पटेल बने हैं सतर्कता आयुक्त, और अमिता पांडव बनी है सूचना आयुक्त। तो ये थे आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर जो आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो सो प्लीज़ फ्रेंड, आपका सपोर्ट भी मेरे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। God bless you to all.